My YouTube friends, welcome back to my YouTube channel. आज के हमारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स रहेंगे 8 टू 10 दिसंबर 2023 के। अगर आप जो है गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को एंड तक जरूर देखें। फर्स्ट हमारा लाल दुहोमा, जो इनको जो है मिजोरम का नया चीफ मिनिस्टर इलेक्ट किया गया और इसके मिजोरम के जो नए गवर्नर बने वो बने डॉक्टर हरिबाबू कंबापति। ठीक है, फिर नेक्स्ट हमारा Uttarakhand global investor summit 2023। Uttarakhand global investor summit 2023 जो कहाँ पे हुआ? F R I Dehradun, forest research institute जो देहरादून में है वहां पे ये समिट हुआ, ये बैठक हुई। इसका उद्घाटन किया मोदी जी ने जो हमारे प्रधानमंत्री हैं। और इसकी थीम क्या थी? पीस और टू प्रोस्पेरिटी। ठीक है, फिर एक और जो समिट हुआ वो हुआ ग्लोबल टूरिज्म इन्वेस्टर समिट 2023। ये 2023 की जो ये बैठक हुई ये कहाँ पे हुई? न्यू दिल्ली में हुई। फिर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा C I I sports business award 2023। ठीक है, सी आई आई क्या है? ये national committee on the on sports. ठीक है, स्पोर्ट्स की नेशनल कमेटी है, इसके चेयरमैन कौन है? चाणक्य चौधरी। अब C I I sports business award 2023 जो है इसमें बेस्ट स्पोर्ट्स फैसिलिटी अवार्ड दिया गया के आई I T को। ठीक है, के आई I T क्या है? Kalinga institute of industry technology जो कहाँ पे? भुवनेश्वर उड़ीसा में है। और इसमें जो है best sports business leader award किसको दिया गया? वो दिया गया जय शाह। जय शाह कौन है? बीसीसीआई के secretary and president of Asia Asian cricket council. ठीक है, एशियन क्रिकेट काउंसिल के प्रेसिडेंट। भारत का पहला art architecture and design exhibition जो हुआ वो दिल्ली के लाल किले में हुआ, जिसका उद्घाटन किया मोदी जी ने। और इन्होंने जो है यहाँ पे एक और उद्घाटन किया आत्मनिर्भर भारत सेंटर का। और ये जो एग्जीबिशन था वो ऑर्गेनाइज किसने करवाया? मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने। नेक्स्ट है हमारा 2024 का क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स में भारत की पोजीशन रही सेवंथ। एंड uh, उसके बाद जो हमारा 2023 का क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स है जिसमें भारत की भारत की पोजीशन थी 8th और टॉप कंट्री थी डेनमार्क। फिर है एक और इंडेक्स हमारे पास इंडिया इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स। ठीक है, 2023 का इंडिया इन्वायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स जिसमें भारत का रैंक रहा 8th। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा first urban flood mitigation project, ये है क्या? ठीक है, अभी क्या हुआ कि एक तूफान आया मिचोंग करके, मैंने लास्ट वीडियो में उसके बारे में आपको बताया है, तो वो वीडियो आपने देख लेनी है, उसके बारे में पढ़ लेना है। ठीक है, एक तूफान आया मिचोंग, ठीक है, और ये जो है तमिलनाडु, उड़ीसा स्टेट वगैरह और पुडुचेरी स्टेट से क्रॉस होते हुआ है, जिस वजह से क्या हुआ, वहां पे बहुत ज्यादा बारिश हुई। बारिश होने की वजह कारण जो है वहां पे बाढ़ जैसा मौसम, बाढ़ जैसे हालात हो गए। तो उस वजह से जो है सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो है अनाउंस किया, जो सेंट्रल मोदी जी ने जो है अनाउंस किया under the national disaster mitigation fund के तहत जो है चेन्नई बेसिन प्रोजेक्ट के लिए 561.2 करोड़ रुपए का जो है first urban flood mitigation project जो है अनाउंस किया, ठीक है, तमिलनाडु स्टेट के लिए। तो बस इतना सा आपने याद रखना है कि ये जो इन्होंने ये जो अनाउंस किया है first urban flood mitigation project, वो तमिलनाडु स्टेट के लिए जो है अनाउंस किया है ताकि चेन्नई को जो है वो बाढ़ मुक्त बना सके। फिर है नेक्स्ट हमारा हरित सागर ग्रीन पोर्ट गाइडलाइन। अब हरित सागर जो है बस आपने ये याद रखना है कि इसका जो मेन एम है to achieve zero carbon emission goal, ठीक है। अब ये है क्या, ये जो है ये लॉन्च किसने किया, ये किया यूनियन मिनिस्टर जो है of port shipping and waterway के, उन्होंने जो इस गाइडलाइन को जो है लॉन्च किया। इसका मेन जो एम है वो क्या है कि जो हमारे पोर्ट्स हैं, बंदरगाह हैं, उनको जो है और ज्यादा एनहांस करना, मतलब अट्रैक्टिव बनाना और कॉम्पिटिटिव बनाना, ठीक है, और कार्बन फ्री बनाना, ठीक है। और जो हमारा भारत में जो पहला ग्रीन पोर्ट है इन इंडिया में, वो कहाँ पे है, Haldia port in West Bengal. बस आपने इतना सा याद रखना है कि ये जो है ये पोर्ट ग्रीन पोर्ट से रिलेटेड है और लॉन्च क्यों किया है और किस लिए किया है, किसने किया है, ठीक है। ह्यूमन राइट डे 10 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है और इसका जो थीम थी वो थी freedom, equality and justice for all, ठीक है। नेक्स्ट हमारी एक बुक है नए भारत का संविदा, ठीक है। ये लॉन्च किसने की, जो हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट थे रामनाथ कोविंद, उन्होंने जो है इस बुक को लॉन्च किया न्यू दिल्ली में, ठीक है। और एक और बुक, ये जो बुक है वो नरेंद्र मोदी जी के ऊपर है। एक और बुक है जो नरेंद्र मोदी जी की लाइफ के ऊपर है, कर्मयोद्धा बुक, जो अमित शाह ने रिलीज की थी। नेक्स्ट है हमारा Max Life Insurance. Max Life Insurance stabilise हुई थी 11 जुलाई 2000 में। इसके जो सीईओ है वो है प्रशांत त्रिपाठी। अभी इन्होंने जो है अपने नए चेयरमैन अपॉइंट किया राजीव आनंद, ठीक है। फिर है उसके बाद हमारा RBI cancel the licence. RBI ने जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अभी कैंसिल किया एक बैंक का लाइसेंस, जो कौन सा बैंक था, Satpur West Urban Cooperative Bank in UP, ठीक है। अर्बन कोऑपरेटिव बैंक यूपी का है ये, इसका लाइसेंस लाइसेंस जो है इन्होंने अभी कैंसिल किया। फिर नेक्स्ट हमारा S and P ranking. S and P ranking क्या है, स्टैंडर्ड एंड पुअर रैंकिंग। इसमें जो भारत की L I C insurance company है, उसका जो है वर्ल्ड में फोर्थ नंबर रहा इसमें, ठीक है। फर्स्ट को टॉप में कौन थी? जर्मनी, फिर है चाइना, देन जापान, फिर उसके बाद है एल आई सी, ठीक है। एल आई सी जो भारत की जो एल आई सी कंपनी है, इंश्योरेंस कंपनी है, उसका जो है वर्ल्ड में फोर्थ नंबर रहा। इसी के साथ अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। साथ ही साथ जो है अपनी फीडबैक भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें।